गनेश को नाम के एक गाउं में राजु नाम का एक प्रेस करने वाला रहता था राजु के घर एक पपीते का पेड़ था जब उस पेड़ के पपीते पक जाते तो राजु उन्हें तोड़कर गाउं की बाजार में जाकर बेचाता था राजु का बेटा कभी कभी पपीता खाने की जद करता तो राजु उसे समझाता बेटा अगर हम सारे पपीते घर पर ही खा लेंगे तो बेजेंगे क्या पपीते को छोड़ो और रोटी खालो एक दिन रंगा नाम का आदमी राजु के पास धेर सारे कपड़े लेकर आया रंगा पहलबानी कर चुका था गाओं के लोग उससे डरते थे और उसका कहना मानते थे क्योंकि वह शारेरिक रूप से बहुत ताकतवर था रंगा कपड़ों की गठरी राजु को दे कर बोला राजु इन कपड़ों को बढ़िया करके धोना और प्रेस करना सौव से ज़्यादा कपड़े हैं राजु इतने सारे कपड़े पाकर बहुत खुश हुआ क्योंकि इन कपड़ों से उसे दो तीन हजार रुपे की कमाई होने वाली थी राजु उसकी पत्नी और उसके बेटे ने खूब जम कर कपड़े धोए ठंड में कपड़े धोते धोते राजु के बेटे को सर्दी लग गई और उसे जुखाम, हासी और बुखार हो गया मैं रंगा के कपड़े देकर पेमिंट लेकर आता हूँ फिर दवा लेने चलेंगे राजु जब रंगा के पास पेमिंट लेने पहुचा तो रंगा ने तेवर बदल लिये ठाकुर जी पर मेरे पांच हजार आ रहे हैं उनसे मेरा पेमिंट मिल जाए तो तुम अपने रुपे ले जाना या सीधे जाकर उनहीं से मांग लो तुम्हारे पैसे किसी के पास अटके हुए हैं इससे मुझे क्या मतलब मुझे मेरा पेमिंट चाहिए मतलब तुम्हे गाओं में किसी की परिशानी से कोई मतलब नहीं मोटे ताजी रंगा से पतला दुबला राजू कुछ नहीं कह पाया वह भीचारा चुप चाप अपने घर लोटाया पिता जी आपको पैसे नहीं मिले क्या अब मेरा इलाज नहीं हो पाएगा पेटा इश्वर सबकी मदद करता है मैं तुम्हें गर्म पानी में निब्बू निचोड़कर पिला दूँगा उससे भी बुखार उतर जाता है पिता जी मेरा पापीता खाने का मन कर रहा है एक पापीता तोड़ दो ना राजु ने अपने बेटे के लिए पापीता थोड़ा उसने जब पापीता काटा तो उसे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हुआ पपीते के बीज सोने के थे राजु ने पेर पर चड़कर और पपीते तोड़े और उन सभी को काट काट कर देखा हर पपीते के बीज सोने के निकले राजु की मा, राकेश बिटा, जल्दी यहां आओ देखो हमारे पपीता में सोना निकला है पपीते से निकला सोना बेच कर राजू ने अपना घर ठीक कर लिया और प्रेस करने का धंदा छोड़कर बाजार में कपड़ों की शानदार दुकान खोल ली जब रंगा को पता लगा कि राजू के पपीतों से सोना निकलता है तो वह गाउवालों से जाकर बोला गाउवालों पपीते का पेड भले ही राजू के घर में है लेकिन है तो वह गाउवालों की जमीन पर उस पेड के पपीतों का सोना गाउवालों को भी बाट देना चाहिए बोलो मैं सही कहता हूँ या गलत रंगा ने गाउवालों को हूप भड़काया और गाउवाले उसके बातों में आ गए वे राजू के घार जाकर पपीता मांगने लगे ठीक है अब पेड़ पर जितने भी पपीते आएंगे बारी बारी से हर एक गाउवाले को एक एक पपीता दे दिया जाएगा मैं चाहता हूँ कि सभी गाउवालों का जीवन इस्तर उपर उठे गाउव के लोग राजू के विवहार से बहुत खुश थे राजू के पपीतों की वज़े से पूरे गाउव में सुख सम्रिधी आने लगी लेकिन रंगा का दिमाग हिर घूमा मैं गाउव में शारेलिक रूप से सबसे ताकतवर इंसान हूँ पैसा भी सबसे ज्यादा मेरे पास होना चाहिए उस पपीते के पेड़ को मेरे घर पर ही होना चाहिए एक दिन रंगा राजू के घर पपीते का पेड़ उखार ने पहुचा उसने गाउवालो से कहा गाउवालो पपीते का पेड़ गाउव की जमीन पर है अब ये राजू के घर की जमीन पर रहे या मेरे घर की जमीन पर रहे बात तो एक ही है और फिर राजू इतना ताकतवर नहीं कि इस पेड़ की सुरक्षा कर पाए मैं इस पेड को अपने घर लगाऊंगा और फिर ये पेड हमेशा के लिए सुरक्षित रहेगा रंगा ने जैसे ही पेड उखाड़ा उस पेड के सारे पपीते गिर कर फूट गए और उन पपीतों से काला धुआ निकला जो पूरे गाउं में फैल गया काले धुए ने राजु के घर को छोड़ कर गाउं के बाकी सभी घरों को पहले जैसा गरीब बना दिया रंगा अगर तुमने पेड ना उखाड़ा होता तो सभी गाउं वाले अमेर रहते तुम्हारी वज़ा से गाउं के लोग फिर से गरीब हो गए गाउं के लोगों ने मिलकर रंगा की खूब बिटाई की और उन्होंने रंगा को गाउं से बाहर निकाल दिया फिर राजु ने गाउं के लोगों की मदद से अपने आंगन में पपीते का पेड दोबारा लगाया कुछ दिनों में उस पर सोना देने वाले पपी थे फिर से आने लगे मिनाक्षी और गुंजन एक दूसरे के पड़ोसी थे दोनों में बहुत प्यार महबबत था उनके घर के सामने से कही फेरी वाले गुजरते थे मिनाक्षी जब भी कुछ खरीदती तो गुंजन को आवाज जरूर लगा देती गुंजन अरियो गुंजन गोभी वाला आया है मातर दस रुपे किलो गोभी बेच रहा है तुम भी ले लो फिर कहोगी कि बताया नहीं इसी तरहे गुंजन भी जब कुछ खरीदती तो मिनाक्षी को बुला लिया कर दी एक दिन दुपहर में एक मटर बेचने वाला आया मिनाक्षी अपने घर से बाहर आकर मटर देखने लगी ले लो बैन जी एकदम कच्ची मटर है कली खेट से तोड़ी है ठीक है एक किलो तोल दो मिनाक्षी ने हमेशा की दरहे गुंजन को आवाज दी गुंजन ओ गुंजन मटर वाला आया है अच्छी मटर है लेना है तो आजाओ संयोग से गुंजन उस दोपहर रजाई ओड़ कर गहरी नीन में सो रही थी मिनाक्षी के कई बार आवाज देने पर भी जब कुंजन बाहर नहीं आई तो मिनाक्षी ने अपने लिए मटर खरीद लिए और मटर वाला चला गया शाम को जब मिनाक्षी सबजी बनाने के लिए मटर छीलने बैठी तो उसके होश उड़ गए मटर में से सोने के दाने निकल रहे थे उसी समय मिनाक्षी का पती शुभम ड्यूटी से लौट कर आया शुभम स्वार थी और लालची किस्म का इंसान था सोने के मटर के दाने देखकर वह बहुत खुश हुआ मिनाक्षी के पती ने पूरे गाउं में अपने अमीर होने का खूब दिखावा किया जब गुंजन को पता लगा कि मिनाक्षी ने ऐसे मटर खरीदे हैं जिसमें से सोना निकला है तो वह मिनाक्षी के घर पहुची क्यों मिनाक्षी तुमने मटर अकेले अकेले खरीद लिये मैं जब भी कुछ खरीदती हूँ तो हमेशा तुम्हें आवाज लगाती हूँ मैंने तुम्हें आवाज दी थी लेकिन तुम घर से बाहर ही नहीं निकली शायद तुम सो रही थी अच्छा हाँ मैं परसो दोपहर थोड़ा सा सो गई थी मुझे लगा कि तुमने जान मूझ कर मुझे नहीं बुलाया मुझे माफ करना कि वा मटर वाला कभी दोबारा आए तो मैं भी उससे मटर खरीदूंगी गुंचन जब घर पहुची तो गुंचन का पती उससे बोला अब पता लगी तुम्हें अपनी मिनाक्षी बहन की असलियत तुम तो कहती थी कि मिनाक्षी बहुत अच्छी है अब देखा कैसे वो सोने की मटर अकेले खरीद कर बैठ गई हमें गलत फहमी हो गई है मिनाक्षी ने मुझे आवाज दी थी लेकिन उस दोपहर मीन में होने की कारण मैं मिनाक्षी के आवाज सुन ही नहीं पाई थी मैं नहीं मानता वो जूट बोल रही है उसने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसके साथ साथ हम लोग भी अमीर हो जाए उधर मिनाक्षी का पती शुभम काम धंदा छोड़कर घर बैठ गया था और हमेशा सोने के मटर के दानों की रखवाली करता रहता था मिनाक्षी उससे बोली क्यों न हम आदे किलो मटर गुंजन की घर दे आए हमारे साथ उन लोगों की घर भी सुक समरिद्धी आ जाएगी तो इसमें बुरा क्या है क्या तुम पूरी पागल हो गई हो आदे किलो सोने की मटर गुंजन के घर दे आओगी अरे इन मटर के दानों से मुझे पूरा जीवन गुजारना है अगर आदे मटर के दाने तुमने गुंजन को दे दिये तो मुझे आदे जिंदगी काम करना पड़ेगा इसलिए आदे किलो मटर गुंजन को देने की बाद बिलकुल भूल जाओ एक दिन गली में एक और मटर बेचने वाला आया इस बार गुंजन के पती ने उसे पकड़ लिया और उसके सारे मटर खरीद लिए मटर कम से कम 50 किलो थे गुंजन और उसके पती ने मटर चिलने शुरू किये लेकिन किसी भी मटर में सोने के दाने नहीं निकले गुंजन की घर पचास किलो मटर का कोई काम तो था नहीं इसलिए वह पड़े-पड़े खराब होने शुरू हो गए क्यों ना मैं कुछ किलो मटर मिनाक्षी को दे आऊं यहां तो यह खराब ही हो जाएगी गुंजन ने एक बोरी में मटर भरी और कुछ मटर मिनाक्षी को दे आई मिनाक्षी गुंजन के वेभार पर बहुत खुश हुई उसने मन में ठान लिया कि वह किसी भी तरहे आधे किलो सोने के मटर गुंजन को दे कर रहेगी मिनाक्षी बाजार जाकर हरे और गोल्डन कलर का पेंट खरीद लाई उसने आधे किलो हरे मटर पर गोल्डन पेंट कर दिया एक सुबह जब उसका पती टॉलेट में था तो मिनाक्षी ने जल्दी से आधे किलो सोने के मटर के दाने उठाए और उसकी जगे अपने पेंट किये हरे मटर के दाने रख दिये दुबहर में वह अपने पती से बोली सुनिये जी मैंने साधरान मटर की सबजी बनाई है सबजी थोड़ी ज्यादा बन गई है कुछ सबजी मैं गुझन की घर देकर आना चाहती हूँ शुभम ने भगौने में देखा तो उसे हरे मटर दिखाई दिये क्योंकि मिनाक्षी ने सोने के मटर पर हरा पेंच कर दिया था इस तरह मिनाक्षी ने अपनी चतुराई से आधे किलो सोने के मटर गुझन के घर पहुँचा दिये गुंजन और मिनाक्षी में पहले जैसी गहरी दोस्ती हो गई मिनाक्षी एक बात बताओ जब तुम्हारे पती को पता लगीगा कि आदे मटर के दाने सोने की नहीं साधारण है तो तुमन से क्या कहोगी? कह दूँगी कि मुझे क्या पता? हो सकता है मटर वाले ने हरे मटर के दानों पर गोल्डन पेंट करके हमें उल्लू बना दिया हो?